जय श्री कृष्णा दोस्तों, आपका स्वागत है। कहीं आप भी तो जाने अनजाने में तुलसी की तपस्या को भंग नहीं कर देते। अगर वाकई ऐसा है तो ये वीडियो आपके लिए ही है। सनातन धर्म में तुलसी के पौधे को कोई आम पौधा नहीं माना जाता है, बल्कि इससे विभिन्न तरह के धार्मिक तथ्य जुड़े हुए हैं, जिस कारण इसका अधिक महत्व है। खासतौर पर भगवान विष्णु की पूजा में इनका इस्तेमाल किया जाता है। सनातन धर्म की मान्यताओं की माने तो बिना तुलसी के भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा अधूरी रहती है। हालांकि कुछ देवताओं पर इसको चढ़ाना बेहद ही अशुभ माना जाता है और दूसरी ओर ये भी कहा जाता है कि इस दिन तुलसी के पत्ते तोड़ना और छूना भी अशुभ माना जाता है। यही कारण है कि श्री हरि की इस दिन की पूजा में प्रयोग होने वाली तुलसी को एक दिन पहले ही तोड़ करके रख लिया जाता है। मगर ऐसा क्यों है? क्यों ही तुलसी को केवल इस दिन ही छूना अशुभ माना जाता है? ये एक ऐसा प्रश्न है जिसके बारे में बहुत से लोगों ने सोचा होगा, मगर इसके बारे में जानने की कोशिश शायद ही किसी ने की होगी। तो चलिए आज आप इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि आखिरकार इसी दिन तुलसी को छूना अच्छा क्यों नहीं माना जाता। सनातन धर्म की मान्यता के अनुसार भगवान श्री हरि विष्णु को तुलसी अधिक प्रिय है और ज्योतिषों की माने तो भगवान विष्णु की पूजा के लिए सबसे उत्तम दिन बृहस्पतिवार यानी कि गुरुवार का दिन सबसे शुभ माना जाता है, क्योंकि ये दिन भगवान विष्णु को अधिक प्रिय है। मगर कुछ मान्यताओं में ये भी कहा गया है कि रविवार का दिन भी नारायण को अत्यंत पसंद है, जिस कारण इस दिन भी इनकी पूजा करना लाभदायक माना जाता है। मगर कहा जाता है कि इस दिन इनकी प्रिय तुलसी के पत्तों की टहनियों को तोड़ा नहीं जाता। ऐसा भी कहा जाता है कि जो भी व्यक्ति ऐसा करता है उसे श्री हरि उस पर क्रोधित हो जाते हैं, जिसके कारण उस व्यक्ति के जीवन में सब कुछ खराब होने लगता है। दरअसल ऐसा करना इसलिए माना जाता है क्योंकि सप्ताह के सात दिनों में रविवार और मंगलवार को क्रूर तो शनि को अशुभ वार माना जाता है, जिस कारण मंगल और शनिवार को भी तुलसी के पत्ते तोड़ना निषेध रहता है। इसके अलावा एकादशी भी भगवान विष्णु को अति प्रिय है और इस दिन भी तुलसी के पत्तों को नहीं तोड़ा जाता। लेकिन इन दिनों में जब तुलसी के पत्तों का इस्तेमाल करना ज़रूरी होता है तो एक दिन पहले ही तुलसी के पत्तों को तोड़ करके रख लिया जाता है और उनको बाद में गंगा जल से धो करके इस्तेमाल आप कर सकते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार देवउठनी एकादशी के दिन ही तुलसी विवाह संपन्न कराया जाता है, इसलिए एकादशी पर तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए। तो अगर हिंदू धर्म में अन्य बातों को भी माने तो तुलसी के पत्तों को ग्यारह दिनों तक बासी नहीं माना जाता है। इनकी पत्तियों पर हर रोज जल छिड़क करके दोबारा से भगवान को अर्पित किया जा सकता है, इसलिए रोजाना तुलसी के पत्ते तोड़ने की आवश्यकता नहीं होती है। खास करके जो दिन है एकादशी, रविवार, द्वादशी, इन दिनों में भी तुलसी के पत्तों को नहीं तोड़ा जाता है। अगर आपको तुलसी के पत्ते चढ़ाने के लिए चाहिए हैं तो आप एक दिन इन तुलसी के पत्तों को तोड़ करके रख सकते हैं और उनको दोबारा से गंगा जल में धो करके भगवान को अर्पित कर सकते हैं। माना जाता है कि विष्णु भक्त होने की वजह से रविवार ही एक ऐसा दिन है जब तुलसी उनकी भक्ति में लीन रहती हैं उनकी तपस्या भंग ना हो जाए, इसलिए रविवार के दिन गमले में पानी नहीं दिया जाता। रविवार ही एक ऐसा दिन है जब तुलसी भगवान की भक्ति करती हैं। पुराणों के मुताबिक द्वादशी, संक्रांति, सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण और संध्या काल में तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए। कहा जाता है कि बिना उपयोग के भी कभी भी तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए। ऐसा करना तुलसी को नष्ट करने के समान माना गया है। कुछ लोग बिना नहाए भी तुलसी के पत्ते तोड़ लेते हैं, जिसे अच्छा नहीं माना जाता। शास्त्रों के मुताबिक तुलसी को बिना स्नान किए कभी भी नहीं छूना चाहिए। अगर कोई व्यक्ति बिना नहाए ही तुलसी के पत्तों को तोड़ता है और उनका इस्तेमाल पूजा में करता है तो ऐसे पत्ते भगवान के द्वारा स्वीकार नहीं किए जाते हैं। जब भी आप तुलसी को छेड़ें या तुलसी के पत्ते तोड़ें तो स्नान अवश्य कर लें, तभी तुलसी के पत्तों का आप इस्तेमाल पूजा में भी करें तो भगवान उसको अच्छे से स्वीकार करेंगे। ये जानकारी यहीं तक ही, उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके की महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों, जय श्री कृष्णा।